नमस्कार दोस्तों, बाबा आयुर्वेदा में आप सभी का स्वागत है और आज के वीडियो में हम बात करेंगे jalkumbhi के बारे में, जिसे कुंभिका, आकाश समली, ताकापाना, गोंडाल और नीर चीर के नाम से भी जाना जाता है। यह वनस्पति जल के ऊपर पैदा होती है। इसका स्वरूप काई की तरह होता है, जो प्राय सब तालाबों में और रुके हुए पानी पर छाई रहती है। आयुर्वेदानुसार jalkumbhi शीतल, कड़वी, हल्की, स्वादिष्ट, सारक, चरपरी, त्रिदोषनाशक और रुखी होती है। रक्त विकार और क्षय रोग जनित ग्रंथियों के बढ़ने पर यह लाभदायक है। इसकी राख को पानी में गलाकर उससे एक प्रकार का क्षार तैयार किया जाता है। इस क्षार में पोटास क्लोराइड और पोटास सल्फेट जवा खार की तरह ही पाया जाता है। गले की सूजन में jalkumbhi और नागरबेल के पान का स्वरस देने से लाभ होता है। मूत्राघात या पेशाब की जलन बंद करने के लिए jalkumbhi का काढ़ा पिलाते हैं और इसको पेट पर बांधते हैं। इसके पत्तों का पुलटिस बनाकर खूनी बवासीर और रक्तस्राव के ऊपर लगाया जाता है। चावल और नारियल के दूध के साथ इसको मिलाकर पेचिश की बीमारी में देते हैं। खांसी और श्वास में इसकी गुलाब जल और शक्कर के साथ मिलाकर देते हैं। इसकी राख को कपाल के दाद के ऊपर लगाने से दाद नष्ट हो जाता है। मुंडा जाति के लोग इस वनस्पति को कर्णशूल के लिए काम में लेते हैं, अर्थात कानों के दर्द में। चीन के चिकित्सा शास्त्र में यह वनस्पति बहुत प्राचीन समय से लोकप्रिय रही है। वहाँ पर इसे घाव, उपदंश रोग जनित फोड़ों व चर्म रोगों में काम में लेते हैं। लोरी यूनियन में इसका काढ़ा मूत्र नली के रोगों में उपयोगी माना जाता है। इसके पत्तों की गोलियां बनाकर उन्हें उपदंश की बीमारी में देने के काम में लेते हैं। इसका एक नुस्खा आपको बताता हूँ जो पुराने चर्म रोगों में बहुत ही ज़्यादा कारगर है। आप इसके पत्तों को घोट कर रस एकत्रित करें और फिर उस रस को नारियल के तेल में डालकर हल्की आंच पर पकाएं। जब तेल मात्र शेष रह जाए तो उसे उतार कर छान कर शीशी में बंद करके रख ले। अब इस तेल को आप चर्म रोग पर इस्तेमाल कीजिए। यह चर्म रोग की बहुत ही कारगर दवा है। इससे बहुत ज़्यादा लाभ आपको मिलेगा। कई हकीमों के अनुसार jalkumbhi की दो जातियां हैं, जो एक जल में पैदा होती है और दूसरी जंगल में। इसको गर्मी की सूजन पर लगाने से सूजन बिखर जाती है। पेशाब की जलन को यह दूर करती है। शरीर के किसी भी हिस्से में होने वाले रक्त स्राव को यह बंद कर देती है। नासूर को भरती है। इसकी जड़ के चूर्ण की मिश्री के साथ फंकी लेने से और ऊपर से गुलाब का अर्क पीने से खांसी दूर हो जाती है। इसकी जड़ को काढ़े में शहद मिलाकर पीने से दमा जाता रहता है। इसकी राख को गाय के मूत्र में पकाकर छान कर पीने से थायराइड में लाभ होता है। कई वैद्यों के अनुसार इसको खाने से सिर की गंज भी मिटती है। तो दोस्तों, ये थी jalkumbhi के बारे में मेरी छोटी सी जानकारी। अगर आपको यह जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इसके अलावा अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं इसी प्रकार की जानकारी आपके लिए लाता रहता हूँ।